जी बताइए।
सर तो सर मैं दवा ले रहा था मेटामॉर्फिन, तो मैंने अभी तकरीबन वो एक महीने बंद कर दिया मेटामॉर्फिन।
हाँ।
फिर मैंने अपना टेस्ट कराया दस दिन, मतलब पहले एक गोली लेता था सुबह, तो एक रात को लेता था।
हम्म। जी।
फिर धीरे धीरे करके मैंने क्या दिन में बंद किया और फिर रात में आ गया।
हम्म।
रात में फिर मैं आधी लेने लगा, वो आधी भी मैंने बंद कर दी।
हाँ।
उसके बाद मैंने चार अप्रैल को टेस्ट कराया था अपना सी पेप्टाइड वगैरह, तो उस पर मेरा जो फा, फास्टिंग जो ग्लूकोज आया था वो 130 आया था और सी पेप्टाइड मेरा 1.47 आया था और सर मेरा बीटा सेंसिटिविटी जो थी 49.70 था और बॉडी जो इंसुलिन सेंसिटिविटी है वो मेरा 82.60 है और होमा आईआर जो था 1.21 है।
ठीक। हाँ। हम्म। हम्म।
तो सर मैं ये मतलब अब अभी मैंने पिछले हफ्ते कराया था तो खाना खाने के बाद मेरा बीपी 173 आ रहा था, 173 आ रहा था। तो मैं ये जानना चाह रहा था कि मतलब कि मैं मैं रिवर्स कर पाऊंगा या मेरा रिवर्स हो पाएगा या नहीं हो पाएगा।
हाँ। अभी आपका एच बी वन सी कितना है?
और सर मैंने फैब में कराया था, 6.3 था मेरा।
दवाई ले दवाई लेके था या बिना दवाई के था?
उस समय मैं मतलब 27 दिसंबर से दवाई ले रहा था और 17 फरवरी को कराया था मैंने उस समय।
तो ये जो 6.3 है दवाई के साथ है?
जी।
हाँ, तो बिना दवाई के तीन महीने फॉलो करके देखिए एच बी वन सी कितना आता है, ठीक है ना?
अभी दवा छोड़ी थी कुछ दिन पहले, जब ही छोड़ी थी तो उसके बाद चार अप्रैल को ये मैंने जो टेस्ट कराया जो मैंने आपको बताया, और उसमें खाना खाने के बाद वन सिक्स आया था मेरा।
हाँ।
तो सर मैं ये जानना चाह रहा था कि
देखिए आप जो है, सुन लीजिए मेरी बात, अभी आप सिर्फ एक रीडिंग से फास्टिंग शुगर और पीपी शुगर से कुछ भी नहीं पता लगा सकते।
जी। जी।
जब तक आप तीन महीने दवाई छोड़ के फिर एच बी वन सी नहीं कराएंगे, ठीक है, तब तक नहीं पता चलेगा, ठीक है।
जी। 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 अच्छा, क्या सर मेरे को
तो आप डाइट जी।
जी। मैं ये कह रहा था सर कि मैं दवा मैं नहीं छोड़ दूं, कोई दिक्कत नहीं होगा अभी मेरे को?
दवाई ना तो अपने से शुरू करनी चाहिए और ना अपने से छोड़नी चाहिए।
जी।
यही ज्यादातर लोग गलती करते हैं। आप अपने डॉक्टर से सवाल पूछिए, अपने डॉक्टर से मिलिए, या तो आप अपने डॉक्टर से पूछ के दवाई छोड़िए, और अगर वो नहीं छुड़वाते तो आप हमारे से कंसल्ट कर सकते हैं।
जी।
लेकिन ये यहाँ पे ये कंसल्टेशन मैं नहीं दे पाऊंगा आपको। यूट्यूब पे मैं कंसल्टेशन नहीं देता हूँ, ठीक है ना।
अच्छा ठीक है सर, तो
दवाई बंद करने के लिए कह सकता हूँ, ना शुरू करने के लिए कह सकता हूँ। इतना कह सकता हूँ आपको कि दवाई ना तो किसी डॉक्टर के कंसल्टेशन के बिना शुरू करनी चाहिए और ना किसी डॉक्टर के कंसल्टेशन के बिना दवाई बंद करनी चाहिए। इतना मैं आपको यहाँ पे बोल सकता हूँ। दूसरी चीज, आप किस डॉक्टर से कंसल्ट करते हैं वो आपकी चॉइस है।
हम्म।
या तो आप मेरे से कंसल्ट करिए या फिर अपने डॉक्टर जो है उससे कंसल्ट करिए, वो आपकी चॉइस है। आपको जिस भी डॉक्टर से बिलीव है, फेथ है, ठीक है, आप उनसे कंसल्ट करिए। लेकिन ज़्यादातर लोग जो है यही गलती करते हैं कि वो डॉक्टर को कंसल्ट करे बिना दवाई शुरू कर देते हैं और डॉक्टर को कंसल्ट करे बिना दवाई बंद कर देते हैं। यही सबसे बड़ी गलती करते हैं लोग और इसी की वजह से लोगों को फ्यूचर में कॉम्प्लिकेशन हो जाता है। आप उस डॉक्टर से सलाह करिए जिससे आप कॉन्फिडेंट हैं, जिससे आपको फेथ है, ठीक है?
ओके।
अगर आपको जिस डॉक्टर के पास आप जा रहे हैं और अगर उनको आप उनके पास आपको फेथ नहीं है तो डॉक्टर बदलने की ज़रूरत है आपको।
जी।
आप समझ गए? डॉक्टर बदलने की ज़रूरत है, अगर आप जिस डॉक्टर के पास जा रहे हैं और मैं इतना कह सकता हूँ कि आपको अपने डॉक्टर से फेथ नहीं है तभी आप मेरे पास आके सवाल पूछ रहे हैं।
जी। जी।
सिंपल बात। अगर
नहीं सर, मैं आप आपका जो डाइट diaafit diet फॉलो कर रहा हूँ, मैं इस पर देखता हूँ लो कार्ब्स वाली जो आपकी वीडियो है उनको फॉलो कर।
हाँ। देखिए, मैंने अभी समझाया है, अभी थोड़ा देर पहले मैंने लोगों को बताया, जब तक आप मेरे कोचिंग में नहीं आएँगे तब तक मैं नहीं मानूँगा कि आप लो कार्ब ले रहे हैं, नहीं ले रहे। अभी मैंने आपको थोड़ा देर पहले ही वीडियो अगर देखा होगा, एक सज्जन ने, एक लेडी ने कंसल्टेशन किया था, बोले लो कार्ब डाइट मैं अपने हस्बैंड को दे रहा हूँ और जब पूछा तो कहीं नामो निशान भी नहीं है लो कार्ब का, हाई कार्ब डाइट दे रहे थे।
सर तो क्या सर कित ये जैसे मैं जुड़ना चाहता हूँ आपका diaafit diet में कोचिंग लेना चाहता हूँ तो सर कि इसका कितना?
कोचिंग के लिए नंबर है ना नीचे, नीचे जो नंबर है इस नंबर पे फोन करके आप डिटेल पूछ सकते हैं।
Okay okay सर.
ठीक है, आप तभी जुड़िए हमारे साथ जब आपको अपने डॉक्टर से फेथ नहीं है और हमारे हमारे को आप फेथ करते हैं, तभी जुड़िए, नहीं तो मत जुड़िए, क्योंकि जब तक आप फेथ नहीं करेंगे, फेथ बहुत इंपॉर्टेंट है, फेथ से आधा बीमारी ठीक हो जाता है।
आपका फिर हम
आप अपने डॉक्टर को भी फेथ करेंगे तो वो आपको आधा बीमारी ठीक कर देगा।
नहीं नहीं सर, सर एक्चुअली क्या मैं दवा नहीं लेना चाहता हूँ, मैं दवा नहीं लेना चाहता हूँ,
हाँ, तो अगर दवाई नहीं लेना चाहते हैं तो फिर आप या तो फिर डॉक्टर चेंज करने की जरूरत है, क्योंकि आपके डॉक्टर अगर कहता है कि मैं आपकी दवाई बंद करा दूँगा, आपका डायबिटीज रिवर्स, तो आप तो फिर वो डॉक्टर अच्छा है, उन कंसल्ट कर सकते हैं आप।
इसलिए मैं सर मालूम है वहाँ से नहीं होगा ना, वहाँ से होगा नहीं इसलिए।
हाँ, वहाँ से नहीं होगा, आप हमारे पास आएँगे तो पहले आप कंसल्ट करिए हमारे से, ठीक है, पूरी report fasting insulin, PP insulin दोनों चीज करा के फिर जो नंबर है इस नंबर पे फोन करके एक प्रॉपर कंसल्टेशन बुक करिए, फिर हम आपको बताएँगे कि डायबिटीज रिवर्स हो पाएगा या नहीं हो पाएगा।
अच्छा। जी। जी।
आप न्यूली डायग्नोज्ड है, 35 साल के हैं, अगर बॉडी इंसुलिन बना रही है तो बिल्कुल कर सकते हैं।
जी।
अभी आपका 6.3 है विथ मेडिसिन और मुझे लगता नहीं है कि मेडिसिन की जरूरत है आपको। आप बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन प्रॉपर गाइडेंस, क्योंकि प्रॉब्लम क्या है ना, लोगों को ऐसा लगता है कि वो लो कार्ब डाइट, मैंने 99% लोगों को ये देखा है कि वो लो कार्ब डाइट बोलते हैं, लेकिन वो लो कार्ब जब मैं पूछता हूँ वो कहते हैं मैं तो दाल खा, दाल में प्रोटीन समझ के वो खा रहे हैं, स्प्राउट्स को प्रोटीन समझ के खा रहे हैं, जबकि प्रोटीन की मात्रा बहुत कम होती है इसमें।
जी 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 जी। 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 जी।
कार्बोहाइड्रेट की मात्रा ज़्यादा होती है, समझ गए?
जी।
दाल, स्प्राउट्स ये प्रोटीन की सोर्स नहीं है, ये कार्बोहाइड्रेट का सोर्स है जिसमें थोड़ा बहुत प्रोटीन मिल जाता है। बादाम अखरोट को लोग प्रोटीन समझ के खाते हैं, बादाम अखरोट में प्रोटीन थोड़े होता है, ये फैट का सोर्स है, उसमें थोड़ा बहुत प्रोटीन मिल जाता है, लेकिन वो उसमें हेल्दी फैट ज़्यादा मिलता है।
जी।
प्रोटीन का सोर्स पता होना चाहिए, जब तक आप प्रोटीन नहीं खाएंगे सही मात्रा में, तब तक diaafit diet का तो फॉलो ही नहीं कर पा रहे हैं। diaafit diet में हम क्या बोलते हैं कि 1.5 से लेके 2 ग्राम पर केजी बॉडी वेट प्रोटीन होना मांगता है।
जी।
लेकिन diaafit diet कोई डॉक्टर नहीं मानता है, वो कहता है कि 0.8 ग्राम प्रोटीन खाइए, इतनी प्रोटीन में तो कुछ भी नहीं होता है भाई।
नहीं होता है।
इतनी प्रोटीन हमारी डाइट में, अगर आप प्रोटीन कम करेंगे तो कैलोरीज कहीं ना कहीं से बढ़ाएंगे ना, कहीं ना कहीं से आपको बढ़ाना पड़ेगा। फिर आप प्रोटीन कम खाएंगे तो आपको बढ़ानी पड़ेगी कार्बोहाइड्रेट, और अगर आप कार्बोहाइड्रेट नहीं बढ़ाएंगे और फैट को बढ़ाएंगे तो फिर आप कीटो डाइट में चले जाएंगे। क्या आपके लिए कीटो डाइट फॉलो करना संभव है? 70% तक फैट खाना जरूर संभव है? नहीं खा पाएंगे, 10 दिन 15 दिन खा के गिव अप कर देंगे। ठीक है, डाइट वैसे डाइट फॉलो करना चाहिए जो सस्टेनेबल है, जो लाइफ लॉन्ग फॉलो कर सकते हैं, जो हर इंसान फॉलो कर सकता है, जो एक बैलेंस डाइट है, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और फैट। मैं ये नहीं कह रहा कीटो डाइट खराब है, कीटो डाइट बहुत अच्छा डाइट है। मैंने अपनी डायबिटीज कीटो डाइट से रिवर्स किया था, लेकिन कीटो डाइट हर बंदा नहीं फॉलो कर सकता है, तभी मैंने ये diaafit diet को निकाला है, जो कि आपकी लाइफ आसान कर सके। मैंने अपनी डायबिटीज बहुत मुश्किल से किया था, बहुत मुश्किल से। वो डाइट आप लोग को अगर मैं बता दूं तो आप फॉलो ही नहीं कर पाएंगे, 2 दिन में भाग जाएंगे। मैंने शुरू में कीटो डाइट ही लोगों को बताया था। शुरू में मैंने अपनी 1 साल प्रैक्टिस कीटो डाइट की किया, मैंने देखा कि लोग छोड़ के भाग जाते हैं, एक-एक महीने में छोड़ के भाग जाते हैं। मैंने कहा कीटो डाइट तो बहुत अच्छा है, लेकिन लोग फॉलो ही नहीं कर पाएंगे तो फिर फायदा क्या है। फिर मैंने बहुत सारे रिसर्च करके फिर ये diaafit diet निकाला। आप diaafit diet लोग खुशी-खुशी कर रहे हैं और डायबिटीज भी रिवर्स कर रहे हैं। आपने देखा एक सज्जन आए थे, वो कोई कोचिंग वगैरह नहीं लिया, खुद ही फॉलो करके 300 से 200 के नीचे ले आए शुगर। लेकिन कॉन्सेप्ट समझना पड़ेगा, कॉन्सेप्ट ही नहीं समझ पा रहे।
सर ये, ये आपका मैंने डाय diaafit App मैंने डाउनलोड किया था, उसमें 99 वाला जो प्लान है सर, जरा इसके बारे में थोड़ा बताइए सर, वो क्या है, क्या मतलब उसमें आप क्या कुछ।
मैं वो कोई प्लान नहीं है। जो diaafit ऐप में 99 रुपीज के ज्यादातर लोग ले रहे हैं, उसमें सिर्फ आपको रेसिपीज़ के वीडियोज़ मिलेंगे, दैट्स इट और कुछ नहीं।
जी। नाइन नाइन हंड्रेड
ना मेरे से बात कर पाएँगे, ना कुछ कर पाएँगे।
हाँ, नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन का है उसमें कुछ इस तरह से प्लान।
999 का जो है वो DIABETES DARBAR है, ठीक है?
जी जी।
वहाँ पे हर मंगलवार को रात को 9 बजे DIABETES DARBAR लगता है। अभी जैसे ये जनता DIABETES DARBAR है, आज आपने आपको ले लिया, अगले दिन मैं आपको नहीं लूँगा यहाँ पे, अगले दिन मैं किसी और को लूँगा, नए किसी और को लूँगा।
जी।
ठीक है? आप ये मत सोचिए कि जनता DIABETES DARBAR में आप रोज़ आके मेरे से सवाल-जवाब कर पाएँगे, नहीं पॉसिबल होगा।
ठीक है।
क्योंकि आप ही को देखता रहूँगा तो फिर मैं बाकी लोगों को भी तो देखना है ना, सारे लोगों को मौका मिलना चाहिए।
नहीं पॉसिबल।
तो अगले दिन जब मंडे को आएगा, जो नए लोग आएँगे उनको मैं मौका दूँगा, ठीक है?
ओके।
लेकिन जो DIABETES DARBAR app में लगता है जो 999 एक सब्सक्रिप्शन बेस्ड है 1 महीने का, वहाँ पे हर किसी का मैं सवाल-जवाब लेता हूँ, कोई भी आ सकता है, लेकिन ये फेस टू फेस नहीं होगा, वो आप मेरे को देख पाएँगे, मैं नहीं देख पाऊँगा, लेकिन आपका सवाल का जवाब जो होगा वो स्पेसिफिकली देंगे, स्पेसिफिक सवाल होगा और सब उसका जवाब देंगे।
हाँ। अच्छा। अच्छा सर, आपका ये कोचिंग जैसे लेना है कि तो उसके लिए सर क्या क्या फीस है, कितना वो तो फिर आप नंबर।
उसके लिए फीस वगैरह जो है आप नीचे जो नंबर दिख रहा है इस नंबर पे फ़ोन करके आप पता कोई किसी को हम ना तो फ़ोन करते हैं, हमारी एक नियम है।
जी। जी जी।
हमारी एक नियम है, हमारे पास कम से कम 10,000 लोगों का नंबर है।
नहीं नहीं नहीं।
10,000 लोगों का नंबर है, हमारा ऐप डाउनलोड किया है, ई DIET app download किया है, 10,000 क्योंकि बिना जब भी ऐप डाउनलोड करेंगे आपको नंबर डालना पड़ेगा।
जी।
हमारे पास सबके नंबर है, लेकिन हम किसी को भी फ़ोन करके ये नहीं कहते कि आप हमारा प्रोग्राम ले लो। दूसरे जगह पे आप नंबर एक बार डाल देंगे ना, आपका जान खा लेगा। प्रोग्राम ले लीजिए, प्रोग्राम ले लीजिए, करके देखिए।
जान खा लेगा। नहीं नहीं, सही कह रहे हैं सर आप बिल्कुल।
एक बार किसी किसी एक बार किसी को एंटर एं, एंट्री मार दीजिए किसी भी जो भी प्रोग्राम चला रहे हैं, उसके बाद आपको हर दूसरे तीसरे दिन आपके पास फ़ोन आएगा, ये ऑफर है, ये फ़ोन है, ये है, आप परेशान होके ना ब्लॉक कर देंगे।
सर ये पूछ रहे बस वो तो चलो।
एकमात्र DIAAFIT, सुन लीजिए मेरी बात, एकमात्र DIAAFIT एक ऐसा आ, ये संस्था है जहाँ पे हम किसी को कोल्ड कॉलिंग नहीं करते, हम नहीं करते किसी को। आपका नंबर मेरे पास है, लेकिन मैं आपको कभी भी फोन नहीं करूँगा और बोलूँगा कि आप मेरे कोचिंग प्रोग्राम ले लीजिए। आपको जरूरत पड़ेगी तो आप खुद फोन करेंगे, पता करेंगे, इस नंबर पे फोन करेंगे, पूछेंगे, पूछ के बहुत सारे लोग फीस सुन के फिर चले जाते हैं, हम उसको दोबारा रिपीट भी नहीं फोन करते, हम हम फोन करते ही नहीं है। आपको जरूरत पड़ेगा आप लोगे, नहीं जरूरत पड़ेगा अफोर्ड नहीं कर सकते नहीं लोगे आप, सिंपल बात है, यही हमारी खासियत है।
सर ज्यादा महंगा, सर ज्यादा फीस महंगा है क्या सर आपका, मतलब हम जैसे लोग नहीं कर पाएंगे?
हमारी फीस सबसे महंगा है, हम सस्ते वाला प्रोग्राम देते ही नहीं है, सिंपल बता दूं मैं आपको।
कितने डिजिट में है सर, मतलब जो है?
देखिए महंगा और सस्ता जो है ना वो आप रिलेटिव है, ठीक है। अगर आप दो रुपए को चार रुपए के साथ कंपेयर करेंगे तो दो रुपए आपका आ, सस्ता पड़ेगा, ठीक है, और चार रुपये महंगा पड़ेगा। चार को दस रुपये के साथ कंपेयर करेंगे तो वही चार रुपये सस्ता पड़ जाएगा। महंगा कहने का मतलब है कि जो जितने भी आज के डेट में प्रोग्राम चल रहे हैं, सबसे ज्यादा महंगा प्रोग्राम हमारा है और एकदम खुल्लम खुल्ला बोलता
आपका जैसे कोचिंग ज्वाइन जैसे कर लेंगे हम आपका, मान लीजिए एक महीने का या तीन महीने का, तो उसमें सर आप
हमारी साल भर की कोचिंग होती है, एक साल की, हम लेते ही नहीं है तीन महीने और एक महीने का।
अच्छा, एक साल, तीन साल, एक साल से नहीं।
DIABETES REVERSAL, DIABETES reversal के लिए कम से कम एक साल चाहिए होता है, क्योंकि अगर आप तीन महीने छह चार महीने में HbA1c कम भी कर लेंगे, उसके बाद भी आपको उसको कैसे मेंटेन, छह साल तक मैंने अपनी H B one C कम करके रखा हुआ है, कैसे किया है वो भी तो सीखना है ना, रातों रात नहीं सीख पाएंगे आप, आपको समय लगेगा।
हम्म।
आप डायबिटीज रिवर्स भी करने के बाद उसके बाद कैसे खा सकते हैं, उसके बाद क्या इंक्लूड कर सकते हैं, वो भी सीखना जरूरी है, ठीक है।
चलिए सर, कल फिर बात करते हैं आपके दिए हुए नंबर पर, तभी पता चलेगा पूरी जानकारी के बारे में।
हाँ, उनकी पता करिए, बाकी हमारे वीडियोस देखते रहिए।
मिल पाएगा।
मैं देखिए वीडियोस क्यों बनाता हूँ, सारे लोग मेरे फीस अफोर्ड नहीं कर सकते और मैं चाहता भी नहीं कि सारे लोग हमारे साथ, और मेरे लिए भी पॉसिबल नहीं है कि आठ से दस करोड़ लोगों को डायबिटीज है, क्या मेरे लिए संभव है कि मैं सबको डायबिटीज रिवर्स करा दूं? अगर मैं एक रुपये फीस भी कर दूं तो भी नहीं कर पाऊंगा, मेरे लिए इम्पॉसिबल है, ठीक है।
नहीं।
तो हम फीस उसी से लेते हैं जो फीस अफोर्ड कर सकते हैं, जो नहीं कर सकते उनके लिए जनता DIABETES DARBAR है। उनके लिए कुछ लोग जो है जो यूट्यूब में नहीं आ सकते उनके लिए हम diaafit App download कर दिया है, वो नाइन नाइन्टी नाइन में ज्वाइन कर सकते हैं। और जो लोग वहां पे भी नहीं आ सकते पर्सनली कर सकते, कुछ लोगों को हम बहुत लिमिटेड लोगों को लेते हैं जो कोचिंग के लिए, सब लोग के लिए पॉसिबल ही नहीं है, लेकिन सबको हक है डायबिटीज रिवर्स करने का, सबको डायबिटीज रिवर्स करने का हक है, सबको नॉलेज गेन करने का हक है, इसीलिए वीडियोस बनाता हूँ डेली बेसिस पे।
जी।
आप सोचिए ना, एक डॉक्टर डेली बेसिस पे वीडियोस कैसे बना रहा है, कभी सोचा है? कौन से डॉक्टर डेली बेसिस पे वीडियोस बना रहा है, कैसे बनाते हैं बताइए?
नहीं सोचा सर इस बारे में।
मैं बताता हूँ, एक डॉक्टर आठ घंटा मरीज देखता है और पाँच सौ पाँच सौ फीस लेती है, और कम से कम एक दिन में सौ सौ पेशेंट देखते हैं।
हाँ, इसी तरह से देखते हैं सर।
मैं एक दिन में दस से ज्यादा पेशेंट देखता ही नहीं, और जो बाकी टाइम जो बाकी लोग देखते हैं उतना टाइम में मैं पढ़ाई करता हूँ और वीडियोस बनाता हूँ, ताकि लाखों लोग जो है मेरे कोचिंग के बिना, मेरे कंसल्टेशन के बिना अपने डायबिटीज रिवर्स कर सके।
ठीक है सर।
ठीक है, और इसीलिए हमारी फीस ज्यादा है।
बिल्कुल समझ गए सर।
समझ गए? लेकिन फीस ज़्यादा और कम तो मैंने आपको बताया ना कि रिलेटिव है। दूसरे मार्केट में जिन अगर उनसे कंपेयर करेंगे तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन अगर आप बाहर के किसी से कंपेयर करेंगे तो बहुत पीनट्स है। हमारे विदेशों से लोग हमारे साथ जुड़ते हैं क्योंकि उनको हमारी फीस एकदम पीनट लगता है। समझ गए? उन हमारी पूरी साल की फीस उनकी एक डॉक्टर की एक दिन की कंसल्टेशन फीस होती है, ऐसा है बाहर यूएस में। तो ये रिलेटिव है वो।
ठीक है सर।
बाकी आप, मैं किसी को फोन नहीं करता हूँ ना किसी को हम फोर्स करते हैं कि हमारे कोचिंग प्रोग्राम ले ले। जिसको मन है वो करते हैं। एकमात्र हम कभी भी आपको फोन नहीं करेंगे। आपका नंबर मेरे पास होगा ना तो भी मैं आपको फोन नहीं करूंगा। लेकिन आप दूसरे प्रोग्राम में एक नंबर डाल के देख लीजिए, आपके पास दस फोन नहीं आया तो मेरा नाम बदल देना।
नहीं नहीं, सही कह रहे हैं सर आप।
सही कह रहा हूं ना?
ठीक।
आप मेरे पास तभी आएंगे जब आपको लगेगा कि मैं ही आपका सब कुछ कर सकता हूँ, मेरे पे कंप्लीट फेथ होगा तभी आएंगे। जब नहीं होगा तो नहीं आना है। और मैं चाहता भी नहीं कि मेरे पास वो लोग आए जो मेरे को फेथ करता ही नहीं है। और ये लाइव शो में पहली बार बात कर रहा हूं आपसे, लाइव।
हम्म हम्म। जी। हम्म।
कौन से डॉक्टर लाइव बात कर सकता है? ऐसे नहीं करते, वो रिकॉर्डिंग वीडियो बात करते हैं क्योंकि उनको मालूम है कि कुछ गड़बड़, कुछ कोई गड़बड़ ना पूछ ले, कुछ गड़बड़ जवाब ना दे दे। समझ गए? इसके लिए पूरी नॉलेज होनी चाहिए, कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि कोई भी कुछ भी सवाल करे और उसका जवाब होना मांगता है।
जी।
उसके लिए पढ़ना बहुत पड़ता है, रात रात भर पढ़ते हैं हम। हम पेशेंस बहुत कम देखते हैं, पढ़ते ज्यादा है, वीडियोस बनाते हैं ताकि लाखों लोगों तक पहुंच सके, क्योंकि देश जो है हमारा ना डायबिटीज कैपिटल बन चुका है। हर घर में किसी ना किसी को डायबिटीज है और कोई इंफॉर्मेशन दे ही नहीं रहा है सही। ब्राउन राइस खा लीजिए, व्हाइट राइस बंद कर दीजिए,
सर ये एक्सरसाइज जैसे पर डे कितने?
रोटी, गेहूं का रोटी बंद करके मिलेट खा लीजिए। हाँ जी,
हाँ सर, ऐसे ही बताते हैं कोई मिलेट्स खाइए, ये खाइए, वो खाइए, पर परफेक्ट कोई मत- बताते नहीं कि मिलेट्स खाइए, मिलेट्स के लिए बोलते हैं ज्वार बाजरा।
कोई नहीं बताया, कोई बता ही नहीं सकता, कोई नहीं बता। और मैं आपको बता दूं हमारे पास कौन लोग आते हैं कोचिंग में, ये भी बता देता हूँ आज।
जी
हमारे पास वही लोग आते हैं जो बाकी सारे प्रोग्राम कर चुके हैं। बाकी सारे प्रोग्राम करके जब फेल हो जाते हैं, नहीं नहीं रिजल्ट मिलता, तब आते हैं हमारे पास।
जी जी जी।
ठीक है, तो आपको भी मैं कहूंगा कि आप कहीं से भी डायबिटीज रिवर्स कर लीजिए, किसी भी प्रोग्राम ज्वाइन कर लीजिए जहां पे सस्ते से सस्ता प्रोग्राम है।
जी।
हमारे प्रोग्राम में आइए और बोलिए हमने उनके प्रोग्राम ज्वाइन करके हमने diabetes, I will be the most happiest person. आपकी डायबिटीज रिवर्स हो जाएगी हमारे कोचिंग के बिना भी, तो I will still be happy.
Okay sir, okay.
समझ गए? कॉन्सेप्ट समझिए, बाकी अगर आपको आप बहुत यंग हैं, बिल्कुल रिवर्स कर सकते हैं, मुझे तो ऐसा लगता है कोई दिक्कत नहीं।
जी सर। ठीक है। जी।
ठीक है, प्रॉपर गाइडेंस की ज़रूरत पड़ेगी आपको।
ठीक ठीक है सर।
ठीक है, थैंक यू सो मच।
ठीक है सर, नमस्कार सर, ठीक है, आपसे बहुत अच्छा बात हो गई सर, बहुत अच्छा लगा मुझे और थोड़ा-सा खुशी भी हो रही है और आपने जैसे अभी मेरे को विश्वास दिलाया कि आप यंग हैं, बहुत जल्दी कर सकते हैं, तो बड़ा बढ़िया लग रहा है।
जी, जी, जी। हाँ।
जानना सर एक्सरसाइज़ जैसे सर 40-45 मिनट पर डे एक्सरसाइज़ करनी चाहिए या ज़्यादा हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, क्या है सर थोड़ा-सा?
जी, जी। ज़्यादा मत करिए, ज़्यादा कोई भी चीज़ अच्छा नहीं होता है, कोई भी चीज़ ज़्यादा अच्छा नहीं होता है, ये समझ लीजिए, ठीक है? एक्सरसाइज़ भी आप 4 से 5 दिन करिए, 40 से 45 मिनट करिए, स्ट्रेंथ ट्रेनिंग करिए, बहुत है।
सर जैसे वेट हुँ। जी, जी, जी। ठीक ठीक है सर।
इससे ज़्यादा नहीं चाहिए, 40-45 मिनट एक्सरसाइज़ करिए, स्ट्रेंथ ट्रेनिंग ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, वो करिए और 4 से 5 दिन भी करेंगे, उतना काफ़ी है आपके लिए।
जी। चलेगा।
ठीक है? ज़्यादा कुछ भी अच्छा नहीं होता है, अच्छा चीज़ भी ज़्यादा अच्छा नहीं होता है, ठीक है?
ठीक ठीक है सर।
थैंक यू सो मच हमारे साथ जुड़ने के लिए।
नमस्कार। नमस्कार सर, Okay sir.
Okay, okay.